प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग पाठ 25 शब्दार्थालंकारश्च शब्दालंकारश्च के द्वितीय भाग का अध्ययन करेंगे। पूर्व की कक्षा में हमने अलंकारों के संबंध में चर्चा की। अलंकार किसे कहते हैं, अलंकार का लक्षण क्या है, अलंकार के भेद प्रभेद क्या हैं, शब्दालंकार क्या है, अर्थालंकार क्या है, शब्दार्थालंकार क्या है, इन सभी विषयों पर हमने चर्चा की। प्रस्तुत भाग में हम शब्दालंकारों और अर्थालंकारों के विषय में पढ़ेंगे कि प्रमुख शब्दालंकार कौन-कौन से हैं और अर्थालंकार कौन-कौन से हैं। प्रस्तुत भाग में हम उसी पर चर्चा और परिचर्चा करेंगे। शब्दालंकार, शब्दालंकार किसे कहते हैं? कह रहे हैं शब्दालंकार में वर्णों, पदों और वाक्यों की प्रधानता होती है। पूर्व में भी बतलाया गया कि शब्दालंकार जो होता है वो शब्द परिवृत्त सहत्वम, जो शब्द आश्रित होता है, तो शब्दालंकार में वर्णों, पदों और वाक्यों की ही प्रधानता होती है, शब्द की प्रधानता होती है। इसलिए इसे वर्ण ध्वनि, पद ध्वनि और वाक्य ध्वनि भी कहते हैं। यह शब्द परिवर्तन को सहन नहीं करता है, इसीलिए इसका नाम शब्दालंकार पड़ा है। शब्दालंकारों में जो प्रमुख अलंकार है वह है अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास अलंकार का जो लक्षण है वह है अनुप्रासः शब्द साम्यम वैषम्येपि स्वरस्य यत्, अर्थात स्वरों में स्वरस्य वैषम्येपि, स्वरों में विषमता होने पर भी शब्द साम्यम, शब्दों में समानता अनुप्रास अलंकार होता है। स्वरों में विषमता होने पर भी अगर स्वरों में समानता हो जाएगी तो वह अलंकार नहीं होगा, क्योंकि यदि स्वर में समानता आ जाएगी तो वह चमत्कार उत्पन्न नहीं होता है। अनुप्रास अलंकार की यही विशेषता है कि वह उसमें शब्द वैचित्र्य के माध्यम से वह शब्दों में, अलंकार में चमत्कार लाता है। इसलिए कहा गया है स्वरस्य वैषम्येपि, स्वरों में विषमता होते हुए भी शब्दों में साम्य अनुप्रास अलंकार, शब्दों की जो समानता होती है वह अनुप्रास अलंकार कहलाता है।
इसकी व्याख्या देख लेते हैं। जहां स्वरों में विषमता होते हुए भी शब्द अथवा व्यंजन का सादृश्य हो, वहां अनुप्रास अलंकार होता है। स्वर वर्णों के साम्य में कोई भी चमत्कार नहीं होता है, किंतु व्यंजन वर्णों के साम्य में चमत्कार उत्पन्न होता है। आचार्य विश्वनाथ ने शब्द साम्य को अनुप्रास का मूल कहा है, जहां आचार्य मम्मट ने वर्णों की समानता को अनुप्रास का मूल माना है, वहीं पे आचार्य विश्वनाथ ने वर्ण की जगह शब्दों की समानता को, शब्द साम्य को अनुप्रास अलंकार का मूल माना है। अर्थात शब्दों की समानता अनुप्रास अलंकार का मूल तत्व है, प्राणभूत तत्व है। इस अनुप्रास अलंकार के कितने भेद हैं? इसके अलग अलग आचार्यों के द्वारा अलग अलग भेद बतलाए गए हैं। आचार्य विश्वनाथ ने अनुप्रास अलंकार के पांच भेद किए हैं। वह पांच भेद अधोलिखित है। छेकानुप्रास अलंकार, वृत्त्यानुप्रास अलंकार, श्रुत्यानुप्रास अलंकार, अंत्यानुप्रास अलंकार और लाटानुप्रास अलंकार। प्रस्तुत अधोलिखित इन अलंकारों का हम आगे चर्चा करेंगे। जो प्रथम भेद है छेकानुप्रास अलंकार। छेकानुप्रास अलंकार किसे कहते हैं? उसका लक्षण है छेको व्यंजन संघस्य सकृतात् साम्य नेकधा। छेको व्यंजन संघस्य सकृत अर्थात एक बार अथवा बार बार, सकृत मतलब एक बार, एक बार की समानता या अनेकधा या अनेक बारों की समानता जो देखा जाए वहाँ छेकानुप्रास होता है। तो कह रहे हैं जहाँ व्यंजन समुदाय का व्यंजन संघस्य अर्थात व्यंजन समूहस्य, व्यंजन समूह का, जहाँ व्यंजन समुदाय का सकृत एक बार अथवा सकृत अथवा एक बार होने वाले अथवा अनेकधा अनेक प्रकार का साम्य देखा जाए वहाँ छेकानुप्रास अलंकार होता है। अर्थात कई शब्दों का, कई व्यंजन वर्णों का एक बार अथवा अनेक बार जब समानता देखी जाती है तो वहाँ छेकानुप्रास अलंकार होता है। इसका उदाहरण है आदाय बकुल गंधानंद कुर्वन् पदे पदे भ्रमरान अयमेति मंद मंदम कावेरी वारी पावन पवन। कह रहे हैं कावेरी नदी के किनारे जो यह पावन पवन, यह शुद्ध हवा जो बह रही है, यह बकुल के गंध के समान भ्रमरों के गंध को वितरित कर रहा है, फैला रहा है। यहाँ हम श्लोक के अर्थ पर न जाके यहाँ हम अनुप्रासगत शब्दों का जो इसमें परिवर्तन है, शब्दों की जो आवृत्ति है उसको देखते हैं। तो कह रहे हैं बकुल गंधानंद कुर्वन, यहाँ इस श्लोक में गंधानंद कुर्वन में अंध आधा न और ध, अंध पद की दो बार आवृत्ति हुई है। एक बार गंध में हुआ है और एक बार नंदी में हुआ है। तो गंध का जो नंध ध है और नंदी का जो ध है, दो बार आवृत्ति हुई है। और कावेरी वारी कावेरी वारी में वकार का व अक्षर की और रकार की भी आवृत्ति हुई है। तथा पावनः पवनः पावनः पवनः में पकार की अर्थात प अक्षर की बार बार आवृत्ति हुई है और व अक्षर की पुनरावृत्ति और न अक्षर की आवृत्ति स्वरूपतः और क्रमतः हुई है। अर्थात एक बार तो स्वरूप से उसका हुआ और दूसरा क्रम में भी उसका पुनरावृत्ति हुआ है। स्वरूप से भी आवृत्ति और क्रम से भी जहाँ आवृत्ति होती है, वहाँ छेकानुप्रास अलंकार होता है। तो प्रस्तुत श्लोक में ध की आवृत्ति दो बार हुई है, कावेरी वारी में वकार और रकार की, पावनः पवनः में पकार, वकार और नकार आदि की आवृत्ति स्वरूपतः और क्रमतः हुई है, इसलिए यह छेकानुप्रास अलंकार है। दूसरा भेद है अनुप्रास अलंकार का, वृत्त्यानुप्रास अलंकार। इसका लक्षण है अनेकस्यैकधा साम्यम सकृधाप्य नेकधा एकस्य सकृदप्येष वृत्त्यानुप्रास उच्यते। अर्थात जिस अलंकार में, जिसमें अनेक व्यंजनों की, अनेकस्य एकधा, अनेक व्यंजनों की स्वरूपतः समानता अथवा अनेक व्यंजनों की स्वरूपतः और क्रमतः आवृत्ति हो, एक बार तो स्वरूप से आवृत्ति हो और एक बार स्वरूप और क्रम दोनों तरीके से आवृत्ति हो, या एक वर्ण की एक बार एकस्य सकृदप्येषः, एक वर्ण की एक बार अथवा अनेक बार जहां आवृत्ति हो वह वृत्त्यानुप्रास अलंकार होता है। इसमें वर्णों के आवृत्ति के आधार पे ही इस अनुप्रास अलंकार का भेद किया गया है कि जिसमें अनेक व्यंजनों की स्वरूपतः समानता अथवा अनेक व्यंजनों की स्वरूपतः और क्रमतः आवृत्ति या एक वर्ण की एक बार अथवा अनेक बार आवृत्ति हो, वहाँ वृत्त्यानुप्रास अलंकार होता है। इसके उदाहरण को देखते हैं। इसका उदाहरण जो है वह शार्दूल विक्रीडित छंद में है। उन्मीलन मधुगंध लुब्ध मधुप व्यापार दूता द्यूतच्यूतांकुर क्रीडत कोकिल काकली कलकलै रुद्धगीर्ण कर्ण ज्वरा नीयन्ते पथिकैः कथम कथमपि ध्यानावधान क्षणम प्राप्ता प्राण समासमागमरसो लासैरमी वासरा। प्रस्तुत श्लोक में जो रसोल्लास सैरमि अंतिम चरण में जो यह शब्द दिया गया है, इसमें आप देखेंगे र और स का स्वरूपतः ही साम्य है, अर्थात इसमें क्रम से कोई वर्णन नहीं है, इसका स्वरूपतः साम्य है। रस उल्लास यहाँ पे जो स्वरूप रूप से इसका साम्य है, क्रमतः नहीं। और दूसरे चरण में जो दिया है क्रीडत कोकिल काकली कलकलई, इसमें क और ल की स्वरूप से और क्रम से भी आवृत्ति स्पष्ट है। कोकिल काकली कलकल, यहाँ पे क अक्षर की क्रम से भी आवृत्ति है। क्रीडत कोकिल काकली कलकलई, जब आप उच्चारण करेंगे तो स्वयं देखेंगे कि इसमें क अक्षर की स्वरूपतः और क्रमतः और ल अक्षर की भी स्वरूपतः और क्रमतः आवृत्ति स्पष्ट है, इसलिए इस अलंकार का नाम वृत्त्यानुप्रास अलंकार पड़ा है। पुनः अनुप्रास अलंकार के तीसरे भेद श्रुत्यानुप्रास अलंकार को देखते हैं। इसका लक्षण है उच्चार्यत्वाद्य देकत्र स्थाने तालुर दादिके सादृश्यम व्यंजनस्यैव श्रुत्यानुप्रास उच्यते। कि जिस अलंकार में जहां पर तालु और दंत आदि स्थानों में से, अब तालु और दंत आदि स्थान से क्या तात्पर्य है कि जिन वर्णों का उच्चारण स्थान मुख के भिन्न भिन्न स्थानों से जिन वर्णों का उच्चारण होता है उसमें तालु और दंत भी है। जैसे तालु से किन किन वर्णों का उच्चारण होता है तो सूत्र है इचु यशानाम तालुः, ई च छ ज झ इ य और श, ये तालव्य वर्ण हैं। इन वर्णों का उच्चारण तालु से होता है। और दंत क्या है, जिन वर्णों का उच्चारण दांत की सहायता से होता है उनको दंत्य वर्ण कहते हैं। दंत्य वर्ण कौन कौन से हैं? ऋतु लसानाम दंताह, ल त थ द ध और न, ये दंत्य वर्ण हैं। तो कह रहे हैं जहां तालु और दंत आदि स्थानों में से किसी एक स्थान में उच्चारित व्यंजनों का सादृश्य हो वहां श्रुत्यानुप्रास अलंकार होता है। अर्थात जिस उदाहरण में जिस जगह पे तालु और दंत आदि उच्चारण स्थानों में से किसी एक स्थान से उच्चारित व्यंजनों का सादृश्य हो, या जहाँ पे तालु और दंत आदि के जो वर्णों का प्रमुखता जिस श्लोक में हो वहाँ श्रुत्यानुप्रास नामक अनुप्रास अलंकार होता है। उदाहरण में देखते हैं, दृशाम दग्धम मनसिजम जीवयंत दिशैवयाः विरूपाक्षस्य जैनिस्ताः स्तुमो वामलोचनाः। इसमें जो जीवयंती और जैनी, ये जो दो शब्द हैं, इसमें आप देखेंगे ज और य वर्णों का सादृश्य है, जो कि तालु स्थानीय है। तालु स्थानीय मतलब इन वर्णों का उच्चारण तालु की सहायता से होता है। तालु कहाँ होता है? तालु मुख के अंदर दांत के जो ऊपर का भाग होता है, कि ऊपर भाग के मसूड़े का जो भाग होता है उसको तालु कहा जाता है। तो जिन वर्णों का उच्चारण तालु की सहायता से हो, तो ज और यह जो वर्ण है यह तालव्य वर्ण है। आपको बतलाया गया था इचु यशानाम तालु, ई च छ ज झ य य, तो य और ज यह तालव्य वर्ण है। और इसमें जीवयंती और जैनी में ज और य वर्णों का सादृश्य है, जो कि तालु स्थानीय है, अर्थात तालु की माध्यम से सहायता से बोला जा रहा है यह वर्ण। अतएव यह श्रुत्यानुप्रास अलंकार है। अगले भेद की तरफ देखते हैं, अंत्यानुप्रास अलंकार। अनुप्रास का यह चौथा भेद है। इसका लक्षण है व्यंजनम चेद्यथावस्थम सहाद्येन स्वरेण तु आवर्त्य तेन्ययोज्यत्वात् अंत्यानुप्रास एव तत्। अर्थात जहां प्रथम स्वर के साथ यथावस्थ व्यंजन की ऐसी आवृत्ति में देखा जाया करता है, जो कि पद अथवा पाद के अंत में पड़ा करती है। अर्थात इसमें स्वरों के साथ व्यंजन वर्णों की भी आवृत्ति देखी जाती है, जो पद में अथवा पद के अंत में ही दिखलाई पड़ती है। इसके उदाहरण को देखते हैं। इसका उदाहरण है केशः काशस्तबक विकासः कायः प्रकटित करभ विलासः चक्षुर्दग्धवराटक कल्पम त्यजति न चेतः काममनल्पमः। ये बहुत ही सुंदर श्लोक है। इसमें एक वृद्ध व्यक्ति के विषय में कहा गया है कि उसके केश जो है वह कांसे के समान हो गए हैं। काया जो है, शरीर की जो काया है वह करभ ऊंट के समान टेढ़ी मेढ़ी हो गई है। चक्षुर दग्धवराटक कल्पम, उसके जो नेत्र हैं, चक्षु हैं, वह कोयले के समान तेज रहित हो गए हैं। फिर भी अर्थात उसकी जो इंद्रियां हैं, उसके जो शरीर के अंग प्रत्यंग हैं, वह सब शिथिल हो गए हैं। फिर भी वह वृद्ध पुरुष त्यजति न चेतः काममनल्पमम, फिर भी वह वृद्ध पुरुष अपने काम भाव को, अपनी कामुकता को नहीं छोड़ रहा है। इसमें जो लक्षण में बतलाया गया है कि स्वर के साथ व्यंजनों का जो प्रयोग है, वह इस श्लोक में दिखाई देता है कि जैसे, और वह प्रयोग कहाँ दिखाई देगा? पाद के अंत में, प्रत्येक चरण के अंत में। जैसे प्रथम पाद के अंत में आया है केशः कासस्त बक विकासः। विकासः में क्या है? आसह यहाँ स्वर के साथ व्यंजन का भी संयोग है। इसी प्रकार द्वितीय पाद है कायः प्रकटित करभ विलासः। द्वितीय पाद के अंत में भी विलासः में भी क्या है? आसह है। स्वर के साथ व्यंजन का सहयोग है, संयुक्त है। इसी प्रकार तृतीय पद में अल्पम है, चक्षुर दग्ध वराटक कल्पम। कल्पम में अल्पम क में अ है तो स्वर के साथ जहाँ व्यंजन जुड़े हैं और वह कहाँ दिखलाई देता है? पाद के अंत में दिखाई देता है। इसी प्रकार चतुर्थ में भी है, त्यजति न चेतः कामम अनल्पमम। और चतुर्थ पद में अल्पम है। इसमें स्वर के साथ व्यंजन वर्ण का पुनः उच्चारण होने के कारण अंत्यानुप्रास अलंकार है। आसह आसह में आ क्या है? स्वर है, सह व्यंजन है स। ऐसे ही द्वितीय पद में भी विलासह है, उसके भी आसह में स्वर के साथ व्यंजन का पुनः उच्चारण है। इसी प्रकार कल्पम में क में अ है, अल्पम अ के बाद प आता है, वह व्यंजन है। ऐसे ही काम मनल्पमम में भी है। तो स्वर के साथ व्यंजन वर्ण का पुनः उच्चारण होने के कारण यह अंत्यानुप्रास अलंकार है। पुनः अनु आगे हम अनुप्रास अलंकार के अंतिम भेद लाटानुप्रास के विषय में पढ़ेंगे। लाटानुप्रास का लक्षण है, लाटानुप्रासस्य लक्षणम प्राह कविराज विश्वनाथ। विश्वनाथ ने लाटानुप्रास का लक्षण किया है कि शब्दार्थयोः पौनरुक्त्यम भेदे तात्पर्य मात्रतः। अर्थात इस लाटानुप्रास में तात्पर्य शब्दशः भेद नहीं होता है, अपितु तात्पर्य मात्रतः भेदे शब्दार्थयोः पौनरुक्तम स लाटानुप्रासः इति उक्तम अस्ति। अर्थात लाटानुप्रास में शब्दशः पुनरुक्ति नहीं होती है, अपितु इसमें तात्पर्य मात्र का ही भेद होता है। और जहाँ पे शब्दशः भेद न हो करके तात्पर्य, वक्ता के तात्पर्य के अनुसार भेद होता है, वहाँ लाटा लाटानुप्रास अलंकार होता है। इसका बहुत सुंदर एक उदाहरण है, छोटा उदाहरण है, नयने तस्यैव नयने च। यहाँ कोई प्रेमी अपने प्रेमिका के लिए कह रहा है, नयने तस्यैव नयने च। वस्तुतः उसी की आंखें आंखें हैं। अर्थात यहाँ वो जो नयन शब्द में जो विभक्ति प्रयुक्त है, किंतु इसमें नयन का जो अर्थ है वह भिन्न है। कह रहे हैं यहाँ नयने नयने में, नयने तस्यैव नयने च, वस्तुतः उसी की आंखें आंखें हैं, अन्य किसी की आंखें आंखें नहीं है, उसकी जो आंख है उसकी बात ही अलग है। यह जो मूल भाव है उसके लिए कह रहे हैं कि यहाँ नयने नयने में विभक्त्यर्थ भी आवृत्त है। विभक्तियां सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग है। दूसरा नयन शब्द तात्पर्यतः भिन्न अर्थ का भी उपासक है। भिन्न अर्थ का उपासक मतलब एक नयन से तो उसकी प्रेमिका के नयन है और दूसरे नयन से मतलब अन्य लोगों से तात्पर्य है। तो दूसरा नयन शब्द तात्पर्यतः भिन्न अर्थ का भी उपासक है, क्योंकि इसमें भाग्यशीलता आदि गुणों की विशेषता का अभिप्राय निगूढ़ है। नयन आपके भी हैं, हमारे भी हैं, लेकिन वो कह रहा है कि नयने तस्यैव नयने, उसका जो नेत्र है, हमारे आपके नेत्र नहीं, उसके जो आंखों की बात है वही आंखें हैं। अर्थात आंखें होनी चाहिए तो वैसी ही आंखें होनी चाहिए। तो ये जो दूसरा नयन है कि वह तो भाग्य से मिलने वाला नयन है, नेत्र है। तो दूसरे नयन शब्द जो है इसमें भाग्यशीलता का, कि वो तो भाग्यशाली व्यक्ति है जिनको इतने सुंदर नेत्र मिले हैं। इसलिए कहा जाता है विष्णु को कमल कहा जाता है, उनके नेत्र को कमल के समान। तो कमल जैसा नेत्र मिलना ये तो भाग्यशीलता है। तो इसमें भाग्यशीलता आदि गुणों की विशेषता का अभिप्राय निगूढ़ होने के कारण इसमें लाटानुप्रास अलंकार है। यह अनुप्रास अलंकार के पांचों भेद हैं। आगे हम शब्दालंकार के द्वितीय भेद यमक अलंकार के विषय में पढ़ेंगे। अनुप्रास के पांचों भेदों के बाद यमक अलंकार है। इसका लक्षण है सत्यर्थे पृथगर्थायाः स्वर व्यंजन संहतेः क्रमेण तेनैव वावृत्तिर्यमकम विनिगद्यते। कि यमक वह शब्दालंकार है जिसे सार्थक होने पर भिन्न अर्थ वाले स्वर व्यंजन समूह की पूर्व क्रम के अनुसार आवृत्ति कहा करते हैं। सत्यर्थे, सत्यर्थे किस लिए कहा गया है? वह इसलिए कहा गया है कि कहीं-कहीं यमक अलंकार में कहीं-कहीं सब दोनों शब्द, कहीं-कहीं दोनों पद क्या होते हैं, सार्थक हो जाते हैं, और कहीं दोनों पद निरर्थक हो जाते हैं, और कहीं एक शब्द सार्थक और दूसरा पद निरर्थक हो जाता है। इसलिए यहाँ सत्यर्थे पद का प्रयोग किया गया है। इसका उदाहरण है, बहुत ही प्रसिद्ध उदाहरण है, नवपलाश पलाशवनम पुरः स्फुट पराग परागत पंकजम मृदुलतांत लतांत मलोकयत ससुरभिम सुरभिम सुमनो भरई।
यहाँ श्लोक में जो पदों की आवृत्ति हुई है, उन पदों में एक पद का तो अर्थ है, दूसरे का नहीं है। कहीं कहीं दोनों पद के अर्थ हैं तो कहीं पे दोनों के निरर्थक हैं, कहीं एक निरर्थक है तो एक सार्थक है। तो यहाँ पलाश पलाश सुरभिम सुरभिम ये दोनों पद क्या है? सार्थक है। नव पलाश पलाश वनम पुरः, तो यहाँ पे पलाश पलाश और सुरभिम सुरभिम ये दोनों पद क्या है? सार्थक है। अर्थात इनको एक अच्छे अर्थ में, सार्थक रूप में इनका प्रयुक्त किया गया है। किंतु मृदुलतांत लतांत मलोकयत, किंतु लतांत लतांत में जो पहला लतांत मृदुल मृदुलतांत जो प्रयुक्त किया गया है वह लतांत निरर्थक है, उसका कोई अर्थ नहीं है। इसी तरह पराग पराग में स्फुट पराग परागत पंकजम, स्फुट पराग पराग में दूसरा जो पराग है वह निरर्थक है। अतएव यह यमक अलंकार है। यमक अलंकार को पहचानने का तरीका यही है कि उसमें आप ये देखिए कि कहीं पर दोनों पद सार्थक होंगे, कहीं पर दोनों निरर्थक हो सकते हैं, कहीं एक सार्थक होगा और कहीं दूसरा निरर्थक होगा। तो यही यमक अलंकार की पहचान है और इस उदाहरण के माध्यम से उसको और अच्छे से समझा जा सकता है कि किन-किन पदों का सार्थक अर्थ में प्रयोग है और किन पदों का निरर्थक अर्थ में प्रयोग किया गया है। पुनः आगे हम वक्रोक्ति अलंकार का प्रयोग करते हैं। अलंकार शास्त्र में वक्रोक्ति अलंकार का बहुत ही सुरम्य वर्णन प्राप्त होता है। इसी वक्रोक्ति को आधार बना करके आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति सिद्धांत का पदार्पण किया। एक नए संप्रदाय सिद्धांत का उन्होंने प्रेरणा दी, उनको उत्पन्न किया और उसी के आधार पर उन्होंने अपने ग्रंथ का नाम रखा वक्रोक्ति जीवितम, और वक्रोक्ति को ही उन्होंने अपने काव्य का प्रमुख तत्व माना। वक्रोक्ति का लक्षण क्या है? अन्यस्या अन्यार्थकम वाक्यम अन्यथा योजयद्याद अन्यः श्लेषेण काक्वा वा सा वक्रोक्तिस्ततो द्विधा। अर्थात कह रहे हैं श्लेषेण, जहां श्लेष के कारण अथवा काकु, काकु के कारण, यह वक्रोक्ति के दो भेद हैं, श्लेष वक्रोक्ति और काकु वक्रोक्ति। श्लेष कहते हैं जहां सभंग श्लेष और अभंग श्लेष होता है, कि जहां शब्दों में श्लेष हो, शब्दों में विभाजन के आधार पे भी वक्रोक्ति अलग हो जाती है। जहां शब्दों का विभाजन हो वहां पे दो अर्थ निकले, और काकु काकु का तात्पर्य है वक्ता के कहने का तरीका। जब आप किसी को व्यंग्य अर्थ में बात करते हैं तो वह काकु होता है। कहने के तरीके से, वक्ता के कहने के तरीके से काकु का अर्थ लिया जाता है। तो जहाँ श्लेष के कारण अथवा काकु के कारण किसी के अन्यार्थक वाक्य को किसी अन्य अर्थ में लगा लिया जाता है कि हमने किसी अन्य अर्थ में बात कही, आप उसका कोई अन्य अर्थ लगा ले, तो वह अन्य अर्थ किस आधार पर लग सकता है? या तो हमारे कहने के लहजे से या श्लेष के कारण ही आप उसका अलग अर्थ कर सकते हैं। तो कह रहे हैं जहां श्लेष अथवा काकु के कारण किसी के अन्यार्थक वाक्य को किसी अन्य अर्थ में लगा लिया जाता है, अन्य वाक्यम अन्यथा योजयद्यात, अन्य अर्थ में लगा लिया जाता है, वहां वक्रोक्ति अलंकार होता है। श्लेष के कारण होने वाले होने से श्लेष वक्रोक्ति और काकु के कारण होने से वह वक्रोक्ति काकु वक्रोक्ति कहलाता है। श्लेष वक्रोक्ति का उदाहरण दे, देखते हैं। बहुत ही सुंदर उदाहरण है कि के यूयम स्थल एव संप्रति वयम प्रश्नो विशेषाश्रयः किम ब्रूते विहगः सवा फणिस पतिर्यास्ति सुप्तो हरिः। ये बहुत ही सुंदर उदाहरण है। इसमें दो, एक वक्ता है और एक श्रोता है, एक बोलने वाला व्यक्ति है और एक सुनने वाला व्यक्ति है। वह बोलता है के यूयम स्थल एव संप्रति, के यूयम कि आप लोग कौन हो, तो जो श्रोता है वह के का अर्थ अलग ले लेता है। यहाँ के शब्द में श्लेष आ गया, उसने के कौन के अर्थ में प्रयुक्त किया वक्ता ने, लेकिन सुनने वाले ने के का अर्थ जल के रूप में लिया। क का अर्थ जल के भी रूप में होता है। तो उसने कहा कौन हो, कहाँ पे हो आप लोग आए हुए हो, तो कहा हम लोग तो स्थल एव, हम तो जमीन पे ही है, तुम हमको जल में क्यों भेज रहे हो। वक्ता पूछ रहा है कि तुम क्यों कहाँ आए हो, किस लिए आए हो, और श्रोता उसका अर्थ क्या ले रहा है कि हम तो जमीन पे हैं, तुम मुझे जल में क्यों भेज रहे हो। तो उसने के का अर्थ जल लिया था, इसलिए उसने क्या प्रयुक्त किया श्रोता ने, स्थल। पुनः वक्ता बोलता है कि वयम प्रश्नो विशेषाश्रय, कि तुमने हमारे प्रश्न का कोई विशेष जवाब नहीं दिया, तो वहां पर उसने, श्रोता ने विशेष का दो अलग अर्थ ले लिया कि यहाँ आने का कोई विशेष कारण है तो बताओ। तो यहाँ पर श्रोता ने पुनः उस विशेष अर्थ का दो अर्थ ले लिया। वी का अर्थ होता है विहग पक्षी और शेष का अर्थ हो ले लिया शेष नाग। तो श्रोता कहता है तुम हमको पक्षी क्यों बोल रहे हो, हम तो तुम्हारे पास आए हैं, तुम मुझे पक्षी क्यों बोल रहे हो, और फड़िपति ही, और तुम मुझे सांप क्यों बोल रहे हो। तो श्रोता बोलता है फड़िपति ही कि हम सांप नहीं है, सांप तो तुम ही हो। तो कहने का मतलब है कि यहाँ श्लेष के कारण के के दो अर्थ हो गए। वक्ता ने के का अर्थ लिखा कौन के अर्थ में, श्रोता ने उसका अर्थ लगाया के का जल के अर्थ में।
पुनः वक्ता ने विशेष शब्द जो प्रयोग किया, उसने विशेष किस प्रयोजन से आए हो यह पूछा, लेकिन श्रोता ने विशेष का अर्थ क्या किया? वी से विहग और शेष से शेषनाग, सर्प का अर्थ लिया। तो वाक सवर्णों में, शब्दों में श्लेष के कारण यह श्लेष वक्रोक्ति हुआ। इसी प्रकार काकु वक्रोक्ति है। काकु वक्रोक्ति का उदाहरण है कि वक्ता के कहने के तरीके से, वक्ता जिस टोन में जिसको कहते हैं कि जिस व्यंग्य में वो बात कह रहा है, अपने कहने के लहजे से जो व्यंग्य आता है वो काकु वक्रोक्ति अलंकार है। काले कोकिल वाचाले सहकार मनोहरे कृतागसः परित्यागात स्याश्चेतोन दूयते। इस श्लोक में कोई स्त्री है, उसके पति बसंत के समय में ही उससे दूर जाते हैं, तब वो शोकयुक्त होकर अपनी सखी से कहती है कि वह अब नहीं आएँगे। लेकिन उसकी सखी जब व्यंग में कहती है न दूयते, कि नहीं आएँगे, इसका क्या तात्पर्य है? इसका मतलब है चाहे कुछ भी हो जाए, बसंत हो, बसंत इस मनोहर सहकारम मनोहरे, इस मनोहर बसंत में कोयल के, इस मनोहर बसंत में कोयल जब कूकती है बसंत के समय में ही, तो इस मनोहर समय में वह अवश्य आएँगे। तो न दूयते जो शब्द है वही काकु के लहजे के भेद से इसका अर्थ होता है कि नहीं, वह अवश्य आएँगे, इसलिए यह काकु वक्रोक्ति का उदाहरण हुआ। अगले अलंकार को देखते हैं, श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार किसे कहते हैं? श्लिष्टैः पदैरनेकार्थाभिधाने श्लेष इच्यते। श्लेष वह अलंकार है जिसे श्लिष्ट पदों द्वारा अनेक अर्थों के अभिधान में देखा जाता है। जहां आप पदों के भेद से, श्लिष्ट पदों के द्वारा, श्लिष्ट मतलब इतने चिपके हुए हैं शब्द कि उस शब्द को अनेक अर्थों में प्रयोग किया जा सकता है, तो जिसे श्लिष्ट पदों द्वारा अनेक अर्थों के अभिधान में देखा जाया करता है वहाँ श्लेष अलंकार होता है। वह श्लेष अलंकार आठ प्रकार का होता है। किन किन रूप में? तो यह वर्ण श्लेष, प्रत्यय श्लेष, लिंग श्लेष, प्रकृति श्लेष, पद श्लेष, विभक्ति श्लेष, वचन श्लेष और भाषा श्लेष के भेद से आठ प्रकार का यह भेद होता है। अर्थात एक शब्द के, शब्द से पद के निर्माण में जितने कारकों का प्रयोग होता है वे सभी कारकों के भेद से श्लेष का भी भेद होता है। तो वर्ण, प्रत्यय, लिंग, प्रकृति, पद, विभक्ति, वचन और भाषा के भेद से यह श्लेष आठ प्रकार का होता है। प्रस्तुत अध्याय में हमने शब्दालंकारों के जो महत्वपूर्ण अलंकार हैं, अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार और श्लेष अलंकार और वक्रोक्ति अलंकारों का हमने अध्ययन किया। धन्यवाद।